क्या बोल रहे हो? सिद्धार्थ शुक्ला फिर जीतेगा? अरे नहीं यार, इस बार सिद्धार्थ शुक्ला कैसे जी... क्या? वही जीतेगा? क्यों? अच्छा स्क्रीन में दिख रहा है। कंफ्यूज नहीं करने का हाँ कंफ्यूज नहीं करने का। अच्छा आ गए आप लोग। नमस्कार, मैं हूँ कमलेश बिट्टू मिश्र और आप देख रहे हैं फुकरे स्टाइल। Bigg Boss के अपडेट के साथ हमेशा आपके साथ हाजिर रहूँगा। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। एक्चुअली मेरे जो पड़ोसी हैं, वो कह रहे थे कि अभी तुम एपिसोड देखकर, दूसरा एपिसोड देखकर निकले हो। उनका कहना है कि इस बार भी लगता है कि सिद्धार्थ शुक्ला ही जीतने वाले हैं। मैंने उन्हें समझाया, भाई, चौदह दिन के लिए आया है, मेहमान है, थोड़ा चिक चिक करेगा पहले के जैसा, थोड़ा बोर करेगा, थोड़ा इरिटेट करेगा, लेकिन समय से चला जाएगा। देखिए, अब आज के एपिसोड की बात करते हैं। दो चीजें धमाकेदार हुई। अब पहला ये कि ये जो रिजेक्टेड फोर पार्टिसिपेंट्स हैं, इनके लिए एक मौका बिग बॉस ने दे दिया कि भाई ये जो सीनियर्स हैं और ये सीनियर्स जो काम आपको अगर देंगे, आपने इन्हें खुश कर दिया तो आपकी एंट्री हो सकती है। अब इस एंट्री में भाई एक एक करके बात करते हैं, पहले दूसरे की बात छोड़ देते हैं। जो हमारे निशिकांत मलकानी जी हैं, उन्हें तो बड़ा मजेदार टास्क मिल गया कि एक सप्ते के लिए अगर आप बिकनी के टॉप को पहनकर सात दिन तक घर में घूमेंगे तो आपकी एंट्री हो सकती है। भाई देरी क्या थी, बॉडी सॉडी है, बिकनी ही सही, कोई दिक्कत नहीं, बिकनी का टॉप ही तो पहनना है। अरे ब्रा नहीं बोल रहा हूँ यार, बिकनी का टॉप ही बोल रहा हूँ। हाँ हाँ, पहनने को रेडी हो गया, तालियां बज गई। रुबीना की बात कर लेते हैं। रुबीना जी को मिला कि आपको एक सप्ते तक घर में रहना है, लेकिन बिना किसी डिमांड के आपको कुछ भी नहीं मिलेगा और जो कपड़े आप पहने हो उसी कपड़े में पहनना है। अरे गुस्सा बता रहा हूं ना यार, गुस्सा आ गई, वो गुस्सा आ गई क्योंकि उसे हाइजेनिक पसंद है। उसने कहा कि ना, वो इसके साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकती है। पहला टास्क उन्होंने ना कह दिया। अब भाई बारी आ गई जान की, तो जान भी आ, कैसे पीछे रहेंगे, जान को भी एक टास्क मिला, जान ने कर दिया, बढ़िया था। फिर बारी आ गई भाई सारा की। सारा को सीधा बाल काटने का, भाई गौहर को तो एक बात है, वो दिमाग लगाती है, अब खुद के बड़े बाल तो कटवा नहीं सकती है तो दूसरे के ही बाल कटवा लेते हैं। सारा के बाल कटवाने का टास्क दे दिया और सारा पीछे कहाँ भैया, पंजाबी लड़की है, सीधा का सीधा हाँ बोली, शोल्डर तक बाल कट गए। पहला राउंड था, ऐसे अलग अलग राउंड मिले। इसके बाद जान को एक राउंड मिला जिसमें साफ कर देना है। मैंने कहा ना टोटका वाला सीन था, तो हाफ बाल साफ कर देना था, ऐसे करके डिजाइन बनाना था। जान ने भी हाँ कह दिया, सिद्धार्थ ने भी उनकी तारीफ कर दी। निशांत को फिर दूसरा टास्क मिला। दूसरे टास्क में उनको अपने सिर पे रिजेक्टेड लिखकर सात दिन और वो आ, बिकनी बरा, मतलब वही यार, आ, बिकनी का टॉप पहन के रहना था, दोनों में हाँ कह दिया। तो फाइनली ये सारी चीजें हो गई। दूसरा दूसरा टास्क मिला, सभी ने रुबीना को मिर्चा खाने के लिए बोल दिया गया, रुबीना मिर्चा खाने के लिए तैयार हो गई। और इस तरीके से, और सारा को वो ऐसे करके पाँच के जी का डंबल उठाना था। अब सिद्धार्थ को भैया डंबल छोड़कर, पता है यार एक्टिंग नहीं करता है डम शरीर, ठीक है यार, हाँ, तो वही डंबल उठाने को बोल दिया सारा को, उसने उस पर भी काम कर लिया, नहीं सकी। इस तरह से फाइनली सारा कुछ हो गया। फिर बिग बॉस ने ये कह दिया कि आप जो चार हैं वो खुद से डिसाइड कर लें कि टॉप थ्री में कौन है, वही घर में एंट्री होगी, बाकी एक बाहर रह जाएँगे। डिसाइड करना था, डिसाइड हुआ, सबने एक दूसरे का वोटिंग किया। वोटिंग में भाई पीछे रह गई रुबीना। हालाँकि रुबीना इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं थी कि वो पीछे हैं, क्योंकि पहला वाला टास्क तो नहीं की। एक दिन, सात दिन तक पूरा रहना था भैया, कपड़े एक ही कपड़े में नहीं की, नहीं मानी। फाइनली यही बातचीत हुई, रुबीना पीछे रह गई, बाकी इन तीन की एंट्री हो गई। खैर, यहाँ तक तो सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। जो शातिर सीनियर्स थे उनका जो टास्क था वो थोड़ा बहुत मज़ेदार रहा। हालाँकि सिद्धार्थ ने बीच बीच में फिर इरिटेट ही किया अपने पहले वाले अंदाज में। अब यहाँ पर दो तड़के आज हो गए, दो लड़ाइयाँ हो गई। एक तो घर की जो दो बहुएँ हैं जिसे देश ने बहुत पसंद किया था, जैस्मीन जी और हमारी जो रुबीना जी हैं, ये दोनों भिड़ गई भाई, क्योंकि सात चीज़ें ही एक दिन में अलाउ हैं। ऐसे में दोनों भिड़ गई। एक को हाइजीन पसंद है, दूसरे को मेकअप सेकअप पसंद है, जैस्मीन जी को, लेकिन भिड़ गई तो भिड़ गई, दोनों में अच्छा खासा बहस हो गया। तो जब देश की बहू है लड़ेंगी, हम और आप इसमें देखेंगे। आज के एपिसोड में हुआ। दूसरी भी लड़ाई हुई, दूसरी लड़ाई हुई किसके बीच में? निक्की तंबोली और सारा गुरपाल के बीच में। भाई किस लिए? तो वही डिमांड वाली बात, सात आ, सामान जो लेना है। तो ये तो भिड़ने वाला टास्क ही है, बिग बॉस तो ऐसा ही बनाते हैं, नहीं लड़ेंगे तो हमारा पसंद भी नहीं करेंगे। अच्छा खासा लड़ाई हुआ, जैकेट दी थी पहनने के लिए सारा को, टेबल पे सामने खोल के रख दिया। जैकेट खोला भाई, जैकेट खोल के सामने रख दिया। फिर दोनों हंसने लगी, मुस्कुराने लगी कि भाई हम तो पहले हैं जो पहले लड़े भी हैं, दूसरे ही एपिसोड में जम के, और हमारी दोस्ती भी अच्छी है। तो फाइनली हम आज ये कह सकते हैं कि एक शुरुआत हुई और लड़ाई की यहाँ से शुरुआत हो गई है। बहुत मज़ा, जिस तरह के कंटेंट, कुछ नएपन की अगर बात करें, अभी वैसा कुछ निकल कर सामने नहीं आया है। सिद्धार्थ जो पहले वाले अंदाज में थे कुछ वैसा ही करने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ नया नहीं कर रहे हैं। लेकिन आने वाले एपिसोड में बिग बॉस साहब ने जो झलकियां दिखाई हैं उसे ये समझ में आ रहा है कि ये तीन भी आपस में लड़ने वाले हैं। थोड़ा बहुत मज़ा आएगा धीरे धीरे और बहुत मज़ा आएगा आगे चलकर, जब घर में एक दूसरे के साथ ज़्यादा वक्त बिताएंगे, एक दूसरे के बारे में ज़्यादा जानेंगे और फिर लड़ाइयाँ उतनी ही ज़्यादा होंगी। और हम तो भारतीय हैं, वही लड़ाई होगी तो हमें मज़ा आएगा। आप बताइए कि अब तक आपने जो एपिसोड देखे, ये दोनों एपिसोड आपको कैसा लगा? और ये निक्की तंबोली लग रहा है कि कुछ खास करने वाली है। अब मैंने लिया अपने लिए चप्पल मंगाया, मैंने अपने लिए ड्रेस मंगाया, तो क्या किया, मैंने खुद के लिए स्टैंड लिया, कोई बुरा नहीं किया, दोस्ती के लिए वो रेडी नहीं है। बहुत कुछ अभी देखना बाकी है, देखते रहिए फुकरे स्टाइल। सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। एपिसोड टू का धमाल हो चुका है, पब्लिक रिएक्शंस जल्द लेकर आएंगे आपके लिए। चैनल को क्या करना है, दोबारा बोल रहा हूँ, फिर रिटर्न हो जाइएगा, जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। मुझे याद दीजिए, नमस्कार।